नमस्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्वगते दोसों आपके घर परिवार की पीछे भूत छोड़ दिया है इस नाम की नारी या फिर इस नाम की औरत हम आप शुव को बता दें कि यहाँ औरत पिछले कई महिनों शे पिछले कई शालों शे आपके उपर तांत्री किरिया भी करवा रही है और इनके ही कालाजादों के कारण आपके कारे अक्षर बनते बनते बिगड़ जाते हैं इनके कारण आपके जुनकाल में इतनी शारी परिशानिया लगातार बनी रहती है आप शाह कर भी इन परिशानियों से मुक्त नहीं हो पाते ही एक परिशानिय गर आपके जुनकाल में खत्म हो जाए तो या एक और शनी इंतर करती है और आपके जुनकाल में कोई दुश्रा बाधा खड़े कर देते हैं जिनकी करन आप फिर शुवलज जाते हैं यूँ के हैं तो आपकी जुनकाल में बिरिद्धी कम हो गई है इस नाम की नारी के वज़ाशी जिया दोसों तो दोसों आज की इस वीडियो को आप पिल्कुल ही मिशना करें और शुरूश लेकर इन्हें बश इन में आपकी जरत होती है कि वीडियो को शुरूश लेकर अंत तक ध्याश देखिएगा जया दोसों हम आप शुरूश को बताते कि आज की वीडियो में हम आपको इस नारी का नाम भी बताएंगे शाति केसे आप इनसे बश रखते हैं कौन शुपायों को आपको करना चाहिए ताकि इन बधा उशा पूरी तरह मुक्त हो जाएं उश्य पहले दोसों जो भी माकाली के शच्चे भक्त हैं दोसों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्ष में शच्चे मनसे जय माकाली रख्चा करो जरूर लिखेगा दोसों माकाली का शच्च इतना खाश है कि जिनके भी जुनकाल में इनका आँख पड़ जाए जिनके भी जुनकाल में इनका अशिरवाद मिल जाए दोसों उनके जुनकाल में शंकड तो दूर की बाद शंकड की परशाई भी नहीं आ पाती जिया दोसों तो दोसों जरूर कमेंट बॉक्ष लिखें शादे चैनल के लिए और बेल आइकन को प्रेश कर दें मां काली का शिविक युन्काल पर शदेब रहेगा जी अध्या दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि आप अपने युन्काल में बहुती शपल इंसान बनने की सोच रखते हैं जो भी आपके मन में आते हैं दोस्तों आप कभी भी उनने मन में दबाकर नहीं रखते हैं। परिवार के शाथ बातों को तो शेयर करते हैं जो भी आप अपने जुनकाल में चाहते हैं लेकिन दोस्तों इनके शाथ शाथ जोगी आपके शगेशंमन्दी हैं जो भी आपके पास चाहते हैं जो भी आपके दिल के करीब हैं दोस्तों आप भी उन्षे अपने जीवन की जो भी बाते हैं जो आने वाली क्रेकलाब हैं उन्हों शबी की जो गुप्ट बाते हैं अपने जुनकाल में आने वाले जुजनाओं के बारे में शबी को बता देते हैं तो दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि यह आपकी गलती है और इन्हें के कारण दोस्तों आप शबी के जिवनकाल में जो भी शमस्याएं आ रही है यहीं से शुरुआत होती है जें दोस्तों आपको बता दें कि शब्से पहले व्यक्ति आपके बारे में जानता है कि आप कि इन बातों को शमय शमय पर नजर्णदाज करते आ रहे हैं। दोस्टों, याद कीजिए, कि पिछले के स्मयूमिन दृइना, आपके शामने अच्छे बनने के कार भी वह लोग करते हैं और दोस्तों फिर आप अपने दिल को उनके आगे हार बेटते हैं तो दोस्तों ये आपकी सबसे बड़ी गलती है क्यों भगवान श्री किष्ण कहते हैं कि किशी भी इंसान को एक बार माप करकर अच्छा इंसान बन में इन बातों का याद रखना है कि जो भी इंसान आपको कभी भी धोखा दिये हैं कभी भी आपको चल किये तो दोस्तों उस इंसान की आपको एक बार श्री पहचान करना है और उनसे दोस्तों उनसे बात भी आपको नहीं करना है जैसे दोस्तों आप उनको अपने जियो न रुख्षान होते हैं तो दोस्तों आपको अपने जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है इसको प्राइब दोस्तों आपके लिए आपके जुनकाल में एक और यशी बात है जो कि आपके लिए शटिक है कि दोस्तों कोई भी इंसा जब आप शे कुछ रुपिया मांगता है जिए दोस्तों कोई इंसान इमोशनल होकर आप शे को रिकार करने के लिए कहता है तो दोस्तों आप उन्हें बिलकुल भी नहीं कह पाते हैं दोस्तों यह उनकी शबसी बड़ी गलती है तो आपको अपने युनकाल में बातों का ध्य प्यान भी नहीं करते हैं तों की बारे से ही लोग है जो की आपको दोखा देने के चकर में रहते हैं तो फिर दोस्तों सब उनको आप पैसे देते हैं तो तो कई पूरी करती है वहीं दूसरी और अगर हम किसी को पेशे देते हैं तो दोस्तों हम चाहे कितना भी अच्छा कारी क्यों न कर रहे हो हम उनकी नजरों में बुरे बन जाते हैं वो एमसे नजरे चुराने लगते हैं जितना आप पहले बात करते थे दोस्वों पीछे आप बात करना कम कर देते हैं तो दोस्वों ऐसे जीवन की हालात हो जाती है तो दोस्वों आप इन बातों का अदर रखें जे दोसो जहां तक हो शोगे आप शमय उन्हें दिर्शक्ति हैं ये आपके लिए बहुत ही अच्छी होगी और दोसो पेशे को लेंदेन में आप बिल्कुल ही ना पड़ें तो दोसो इन बातों को आप अपने जुनकाल में ध्यान रखें कि दोसो एसे ही गलतियां होती है जो बहुत प्रकार की जो इनके उपर हो शक्ति हैं आपके उपर करने लगते हैं तो आई दोसों से के इसाद बात करते हैं कि इन शबी sparks मुटति पाने के लिए आपको कौन शेव महतपुन उपायऊं को करना चाहिए, जी दोसों, तो दोसों आपको बता दे क्यों ये शभी बात्रों को बिलुकुल ही ध्यान शेशनियेगा, क्यों दोसों ये आपके श्वेंग पर नियंत्रन नहीं रहता वह खुद से कोई कारे सोच नहीं शकता श्वेंग को और दुसरे को हमेशा मांसिक और शारिक नुक्षान पहुंचाता रहता है व्यक्ति के शरीर के हिशाब से जो उनका बल होता है वह ज्यादा आ जाता है नेत्र में जलन होने लगता ह है बार-बार पेशाबाना उदाशिन और गुंचुं रहना वह व्यक्ति शुरू कर देता है हमेशा गुश्यल हो जाता है और चिच्चिड़ा पन आने लगता है चेरा भी पीला परने लगता है भूख ज्यादा लगती है अचाना कि कोई रोग हो जाता है और जब करें आयुकर कोई भी चीज आपके जुनकाल में आपके पार्योंके में किस्ट के शाथ हुआ है तो दोस्वों आपको शमढ़ाना है कि इनुके पर तांत्र क्रिया जादू तो या फिर नजर दोष का ही चाल है तो दोस्वों बचने के लिए अब आपको क्षे उपाएं को अपने घर बाहर का लिपाई करें शाति जो गुम मुत्र होता है उन्हें अपने घर के चारों और से हर रोज छिड़काव करें जे दोस्तों हम आप शुकु बता दें कि दोस्तों जो भी तांत्री क्रियाएं होती है वह हमेशा आधी रात को किया जाता है जे दोस्ता कि कोई अब इसे उन्हें यहां दोस्तों सब्सक्राइब आप अन्हें उपाएं कि कोई आपको टोक एड़कों करती है और कोई अगला व्यक्ति तो डे तो दोस्तों उनका अश्र नहीं होता तो जब वियांप गयामद शुरकाव करते हैं तो आज-पस आपके कोई बेना हो चुप प्रति दिन एक शुपाड़ी शाबुत अर्पन करें गनेश जी को हरोज किसी दरितर नरायन को एक कटोरी भर कर अनकाभी दान करें शाती लहशुन का रश और हिंग मिला लें और इन्हें शुमादे जो भी आपके घर में पीडित वक्ति है जो भी जो भी लोग इंशे परिशान है बुरी शक्तियों से परिशान है शाती आपको बता दें कि द तूल्शी का पोधा अपने आंगन में जरूर लगाएं अगर है तो दोसों शुबह शाम तूल्शी की आप अराश ना करें तूल्शी को धूप दीब दिखाएं घी का भी दीपक जलाशकते हैं बहुत ही कारगर उपाय है रात दिन पवित्र होकर शुबह शुबह शाम दो जो भी गलतियां हमशे हुई है उन्हें माप कर दीजिए माँ हमें अपने शरन गती में रखी दोसों एशा आपको प्रातना करना है दोसों मीद करते कि आज कर यह जनकारी आप शिभी को बहुत यदा पशन आया होगा दोसों पसंद आए तो दोसों वीडियो को जरूर ला शुकी धन्यवाद